हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है Windows 11 में फाइल या Folder को डिलीट नहीं कर सकते, इस तरह का मैसेज आता है तो इसको कैसे डिलीट करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको मैं सबसे पहले दिखाता हूँ आपके केस में भी जो भी फाइल या Folder लॉक होगा उसको यदि आप यहाँ पे डिलीट करने की कोशिश करते होंगे तो यहाँ पे डिलीट नहीं हो पा रहा है। आप देख रहे हैं यहाँ पे मेरा ये जी फाइल है, इसको डिलीट करने की कोशिश कर रहा हूँ तो ये डिलीट नहीं हो पा रहा है। ऐसे ही ये नॉर्मल Folder है, इसको डिलीट करने की कोशिश कर रहा हूँ तो ये भी डिलीट नहीं हो पा रहा है। यानी तो आपके केस में जो भी फाइल होगा वो भी डिलीट नहीं हो पा रहा है। ऐसे ही प्रॉब्लम आपके केस में भी आता हो, यानी तो किसी भी टाइप का जो भी फाइल या Folder लॉक है उसको यदि आप डिलीट करने की कोशिश कर रहे हैं तो ये डिलीट नहीं हो पा रहा है। तो इसको कैसे डिलीट करना है वो मैं आपको बताता हूँ। इसको डिलीट करने के लिए बहुत सारा तरीका है, इनमें से आपको कुछ तरीका बताता हूँ कैसे आपको डिलीट करना है। सबसे पहला तरीका आपको सीएमडी के थ्रू बताता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे टाइप कर लेना है सीएमडी। सीएमडी टाइप करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा कमांड प्रॉम्प्ट, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख जाएगा रन एडमिनिस्ट्रेटर, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे आपको मैं सबसे पहले जिप वाला फाइल जो होता है, जो भी जिप वाला फाइल है जो डिलीट नहीं हो पा रहा है उसको कैसे डिलीट करना है वो मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ। जैसे मेरे केस में आप देख रहे हैं ये जिप वाला फाइल है, ये डिलीट नहीं हो पा रहा है, इसको आपको सबसे पहले दिखाऊंगा डिलीट करके। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे सीएमडी के ऊपर आना है। यहाँ आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको टाइप कर देना है D E L space forward slash what, इस तरह से टाइप कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं इस तरह से ये कमांड रन हो जाएगा। रन होने के बाद अब आप यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे लिखा हुआ दिख जाएगा फॉरवर्ड स्लैश पी किस लिए यूज होता है, फॉरवर्ड स्लैश एफ किस लिए यूज होता है, फॉरवर्ड स्लैश एस किस लिए यूज होता है, फॉरवर्ड स्लैश क्यू किस लिए यूज होता है, फॉरवर्ड स्लैश ए किस लिए यूज होता है। यहाँ पे सारा डिटेल आपको दिख जाएगा। इन्हीं चीज को हम यहाँ पे यूज करेंगे। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको टाइप कर देना है D E L space forward slash F space forward slash Q space forward slash A space. इसके बाद आपको क्या करना है, उस फाइल या Folder के जिप के ऊपर जाना है जो डिलीट नहीं हो रहा है, यहाँ पे आपको आ जाना है। इसके बाद यहाँ पे आपको राइट क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा कॉपी एज ए पाथ, इसको आपको क्लिक कर लेना है। फिर से यहाँ पे सीएमडी के ऊपर आना है। इसके बाद यहाँ पे आपको माउस का कर्सर रखना है। इसके बाद यहाँ पे राइट क्लिक कीजिएगा तो इस तरह से ये कमांड पेस्ट हो जाएगा, यानी ये पाथ पेस्ट हो जाएगा, यानी तो मैनुअल आप टाइप कर लीजिएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे इंटर कर देना है। इंटर करते हैं इस तरह से ये रन हो जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे ये कमांड रन हो चुका है और यहाँ पे जो ये फाइल था यानी जो ये Folder था ये डिलीट हो चुका है। आप देख रहे हैं यहाँ पे जो प्रोटेक्ट किया हुआ जिप फाइल था यहाँ से डिलीट हो चुका है, पहले डिलीट नहीं हो पा रहा था। तो इस तरह से इस कमांड को आप यूज करके इसको डिलीट कर सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। तो ये चीज हो गया जिप वाला जो प्रोटेक्टेड फाइल होता है उसको कैसे डिलीट करना है वो हो गया इस चीज के लिए। अब मान लीजिए यदि आपके केस में नॉर्मल Folder है, इस तरह से Folder है नॉर्मल, इसको यदि आप सीएमडी के थ्रू डिलीट करना चाहते तो कैसे करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, फिर से यहाँ पे आपको सीएमडी टाइप करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करना है, रन एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको यस पे क्लिक करना है। यस पे क्लिक करने के बाद इस तरह से सीएमडी को रन एडमिनिस्ट्रेटर मोड में ओपन कर लेना है। ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको टाइप कर देना है R M D I R space forward slash S space forward slash Q space. इसके बाद आपको क्या करना है, जो Folder डिलीट नहीं हो पा रहा है यानी तो जो फाइल डिलीट नहीं हो पा रहा है उसके ऊपर आपको आ जाना है। यहाँ पे आ जाइएगा, इसके ऊपर राइट क्लिक कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे कॉपी एज ए पाथ, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद फिर से यहाँ पे सीएमडी के ऊपर आ जाना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे माउस का कर्सर रखना है। इसके बाद माउस का राइट बटन प्रेस कीजिएगा तो यहाँ पे इस तरह से यह पाथ पेस्ट हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे इंटर कर देना है। इंटर करने के बाद आपके केस में एक कमांड सक्सेसफुल रन हो जाता है तो ये यहाँ से डिलीट हो जाएगा। जैसे आप देख रहे हैं मेरे केस में यहाँ पे एस एस is deny लिखा हुआ आ गया और मेरे केस में यहाँ पे डिलीट नहीं हुआ। आपके केस में इस कमांड से भी डिलीट हो सकते हैं। यदि मान लीजिए यह कमांड काम नहीं करता है तो आपको दूसरा कमांड यूज करना है। यहाँ पे आपको टाइप करना है R D space forward slash S space forward slash Q space और दोबारा यहाँ पे आपको पाथ पेस्ट कर देना है। ये पाथ दोबारा आप यहाँ पे पेस्ट कर दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। इंटर करते ही ये कमांड भी जो प्रोटेक्टेड फाइल होगा उसको यहाँ से डिलीट कर देगा। तो ये दो तरीके से आप यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। आप देख रहे हैं मेरे केस में ये दोनों कमांड काम नहीं किया, एस एस is deny लिखा हुआ आ गया। आपके केस में हो सकता है ये दोनों कमांड काम कर जाए, तो इस मेथड से भी आप Folder को डिलीट कर सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। अब आपको यहाँ पे आपको दूसरे मेथड से डिलीट करके दिखाऊंगा। दूसरा मेथड है पावर शेल के थ्रू इसको डिलीट कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे टाइप कर देना है पावर, पावर टाइप करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा विंडो पावर सेल, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा रन एडमिनिस्ट्रेटर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे टाइप कर देना है R E M O V E dash item, इस तरह से टाइप कीजिएगा। इसके बाद स्पेस देना है। इसके बाद minus path P A T H space. अब आपको क्या करना है, जो भी Folder प्रोटेक्ट वाला है यानी उसको आपको यहाँ से उसका पाथ कॉपी कर लेना है। यहाँ से कॉपी कर लीजिएगा। दोबारा यहाँ पे आना है। यहाँ आने के बाद आपको क्या करना है, इस पाथ को यहाँ पे पेस्ट कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, स्पेस देना है। इसके बाद minus force F O R C E इस तरह से टाइप कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं इस तरह से कमांड रन हो जाएगा और आपके केस में ये जो फाइल था ये फाइल डिलीट हो जाएगा। आप देख रहे हैं मेरे केस में यहाँ पे डिलीट नहीं हुआ है और इस तरह से एरर आ गया है। ऐसे ही एरर आपके केस में भी आता है तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। मेरे केस में भी ये सेकंड मेथड और पहले वाला का जो सेकंड मेथड था उस मेथड से भी डिलीट नहीं हुआ था। तो कैसे इसको डिलीट करना है आपको मैं तीसरा मेथड बताता हूँ, उस मेथड से हंड्रेड परसेंट काम करेगा। इसके लिए आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। अब आपको मैं ये दोनों को डिलीट करके दिखाऊंगा, जो आगे आपको बताने वाला हूँ सॉफ्टवेयर के थ्रू बताऊंगा। सॉफ्टवेयर में भी दो सॉफ्टवेयर आपको यूज करके दिखाऊंगा। सबसे पहला सॉफ्टवेयर पहले यूज करके दिखाता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, आपको ब्राउजर ओपन कर लेना है। कोई भी ब्राउजर आप ओपन कर लीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है अनलॉकर डाउनलोड, इस तरह से टाइप कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट या सेकंड ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आप देख लीजिएगा, यहाँ पे लेटेस्ट वर्जन लिखा होगा। तो आपको क्या करना है, हमेशा लेटेस्ट वर्जन ही आपको डाउनलोड करना है। तो यहाँ से आप क्लिक करके इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा डाउनलोड, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, आप जहाँ पे भी इसको सेव करना चाहते हो पाथ सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से EXE download हो जाएगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस Folder के अंदर जाना है जहां आपने इसको सेव किया है, वहां पे आपको इस तरह से EXE दिख जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इस EXE के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। मान लीजिए यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके पे क्लिक कर देना है। अब आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको ओपन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से ये इंस्टॉल हो जाएगा। इंस्टॉल होने के बाद इस तरह से विंडो आएगा तो आपको क्या करना है, फिनिश पे क्लिक कर देना है। अब यदि आप इस EXE को कहीं और सेव करके रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं, या नहीं तो डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप इसको डिलीट भी कर सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप सर्च पे क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है अनलॉकर। अनलॉकर टाइप करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, वो पाथ आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है जो डिलीट नहीं हो पा रहा था, जो प्रोटेक्टेड फाइल है वो पाथ यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। आप देख रहे हैं मेरे केस में ये डिलीट नहीं हो पा रहा था तो इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। आपके केस में भी जो भी जिप फाइल है या Folder है या फाइल है डिलीट नहीं हो पा रहा है उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे एक्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको डिलीट सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करते हैं यहाँ से डिलीट हो जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ से डिलीट हो चुका है। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। ऐसे ही दोबारा यदि आप इसको डिलीट करना चाहते हैं तो फिर से यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है। अनलॉक और सर्च कर लीजिएगा, यहाँ पे यस पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ से दोबारा आप पाथ सेलेक्ट कर लीजिएगा जो डिलीट नहीं हो पा रहा है Folder या फाइल उसको आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको डिलीट पे सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करने के बाद इस तरह से डिलीट हो जाएगा। यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। तो इस सॉफ्टवेयर को यूज करके आप देख रहे हैं यहाँ से कोई भी फाइल या Folder या कोई भी जिप फाइल को आप डिलीट कर सकते हैं जो डिलीट नहीं हो पा रहा था, जो प्रोटेक्टेड है, इस तरह से आप इसको डिलीट कर सकते हैं। चलिए अब आपको मैं दूसरा सॉफ्टवेयर बताता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, कोई भी ब्राउजर आपको ओपन कर लेना है। ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है E M C O space unlock space I T, इस तरह से टाइप कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे डाउनलोड दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको डाउनलोड करने के लिए दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लेना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप जहाँ पे भी सेव करना चाहते हैं वो पाथ सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से EXE download हो जाएगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस Folder के अंदर जाना है जहां आपने इसको सेव किया है, वहां पे आपको इस तरह से EXE दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस EXE के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद आपको प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी यहाँ पर अनब्लॉक दिखता है तो आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यदि आपके केस में यहाँ पर अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके पे क्लिक कर देना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा रन एडमिनिस्ट्रेटर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, एक्सेप्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद फिर से आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं इस तरह से ये इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे फिनिश पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन होना शुरू हो जाएगा। यदि ऑटोमेटिक नहीं ओपन होता है तो मैनुअल क्लिक करके आप यहाँ से क्लिक करके ओपन कर सकते हैं, या नहीं तो आप सर्च करके भी ओपन कर सकते हैं। क्लिक करने के बाद इस तरह से आपके केस में ये वाला विंडो ओपन हो जाएगा। अब यदि आप इस EXE को कहीं और सेव करके रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं, या नहीं तो इसको डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप इसको डिलीट कर सकते हैं। अब आप इस सॉफ्टवेयर को भी यूज करके इसको डिलीट कर सकते हैं। आप देख रहे हैं यहाँ से आप अनलॉक कर सकते हैं, जो भी फाइल लॉक है इसको आप अनलॉक करना चाहते हैं तो यहाँ से अनलॉक कर सकते हैं, डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप इसको डिलीट कर सकते हैं। व्यू में जाएंगे तो यहाँ से व्यू चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप चेंजेस कर सकते हैं। प्रोग्राम में जाएंगे तो यहाँ से ये भी सारा डिटेल मिलता है। इसके अंदर बहुत सारा फीचर है, आपको मैं केवल डिलीट करने के लिए बता देता हूँ। यदि आप जिस भी फाइल को डिलीट या अनलॉक करना चाहते हैं, जो भी फाइल लॉक है इस यहाँ पे आपको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है। चलिए आपको मैं करके दिखा देता हूँ। आप देख रहे हैं मेरे केस में ये लॉक है, इसको यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है। यहाँ पे जैसे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा ये फाइल लॉक है या नहीं है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा। यदि आप इसको डिलीट करना चाहते हैं या अनलॉक करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको डिलीट करके दिखा देता हूँ। डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो इस तरह से यहाँ पे लिस्ट ओपन हो जाएगा। डिलीट फाइल या Folder क्या है आप यहाँ पे अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि Folder है तो Folder सेलेक्ट कर सकते हैं, फाइल है तो फाइल सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिएगा। आपके केस में कहाँ पे क्या है यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिएगा।
इसके बाद ओपन कीजिएगा। ओपन होने के बाद इस तरह से मैसेज आएगा। यदि आप डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पे यस पे क्लिक कीजिएगा। तो यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से यहाँ पे डिलीट हो जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे डिलीटेड लिखा हुआ आ गया, यानी ये फाइल डिलीट हो चुका है। आप देख रहे हैं जैसे डिलीट पे क्लिक किया तो यहाँ से डिलीट हो चुका है, यहाँ से फाइल भी डिलीट हो चुका है। इसी तरह यदि आप Folder को डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करना है। इसके बाद Folder दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से आप Folder सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से आप Folder सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करते हैं इस तरह से मैसेज आएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं यहाँ से ये प्रोसेस हो जाएगा और यहाँ पे जो Folder था ये डिलीट हो चुका है। इसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं जो भी फाइल या Folder प्रोटेक्ट वाला था जो डिलीट नहीं हो पा रहा था ये डिलीट हो चुका है। तो इस तरह से आप कोई भी मेथड से इसको डिलीट कर सकते हैं। आपके केस में कौन सा मेथड काम किया आप जरूर कमेंट करके बताइए आपके केस में कौन सा मेथड से काम किया है। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.